पूरी खबर आपको विस्तार से बताते हैं ताजात्रिन धार्मी के हम संसनी खेच खबरों के लिए लगातार देखते रहें यूत का नर जनपत जौनपुर के गौराबाद साथाना छेत्र के एक SI का एक दलाल से पैसे के लेंदेन समंदी बातचित का आडियो सोसल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है आडियो में एक यूवक की गिरफतारी को लेकर बातचित की गई है आडियो में एक दलाल गवराबाद साथाना के SI बलवीर यादो को फोन कर उनसे एक अव्यूक्त के लिए सिफारिस कर रहा है दलाल साई से किसी प्रकार की दंडात्मक कारवाई नहीं करने का आगरा करता है और उसके बदले अवन की समया अगरे की साने अमरे का वुगा जना आटे पकल्यवा का उगे जए गाए जए ठामे के साथ काही के काही के राईबा ता बताए प्फोन पचीग ना हाँ अवन तलासी भाई देखाजी पासमान मिल गया तोस्के पर ना जे चराला लंगा वर गाडी की है अब रुषका जो करने अपर नहीं किसी ने कुछ करिये माथ आवा दिखीका आओ अच्या थी पट्टिये पर देखीका रवा तेखीका जो कुछ करिये माथ जों कहीं देख वो एसाई को उनकी इच्छा अंसार पैसा देने की पेसकस कर रहा है हलाकि वाइरल आडियो में एसाई बलवीर यादो ठीक ठाक कहकर बात को टालने की कोसिस कर रहे है मोबाइल फोन पर बात्चित का या आडियो एक मिनट चार सिगंड का बताया जाता है जो सोसल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है जानकारी के अमसा नो जुलाई को इकाउना रेलवे अंडर पास के पास से दो अव्युक्तों को गजना गाउं के किसन यादो और मुफ्ती गंज के सोसा पट्टी निमासी सतेंद यादो को पुलिस ने कट्टा कार्तोस चोरी की मोटर साइकिल और प्रतिबंदित नसीला प पता है कि आडियो में दलाल पैसी की पेसका तो कर रहा है लेकिन SI बात को टाल रहे हैं उनकी सनलिपता साबित नहीं हो रही है C.U. ने कहा कि किसी ने जान बुच कर SI को फसाने के लिए साजी सन आडियो वाइरल किया है आडियो रिकार्ट करने और वाइरल करने वाले की छान भीन की जा रही है इस आडियो की पुष्टी चैनल नहीं करता यह खास रिपोर्ट है जोनपुर समबादाता पंकज राई की खास रिपोर्ट